सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप HDFC से किस तरीका से लोन ले सकते हैं और जो मैं बताऊंगा full step step by step यहाँ पे बताऊंगा फुल प्रोसेस के साथ कि आप HDFC से आप किस तरीका से लोन के लिए अप्लाई करके और फाइनली आप अच्छे खासे लोन ले सकते हैं। और आपके मन में ये भी सवाल होगा कि मेरा HDFC bank में मेरा खाता नहीं है या मुझे मिलेगा या नहीं, तो फाइनली पूरी जानकारी मिलेगा और उसके साथ साथ सभी को मैं आज लोन दिवा कर दिखाऊंगा कि किस तरीका से आप लोन लोगे HDFC account से। तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से और गौर से देखना, तभी आपको समझ में आएगा और सीखोगे और तभी लोगे। तो सबसे पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि भाई के इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल पे आप पहली मर्तबा हैं तो वीडियो के नीचे एक लाल बड़ा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में एक बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने प्ले स्टोर में आकर HDFC bank mobile banking एक एप्लीकेशन है जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को करना क्या है, इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको सिंपली करना है, ओपन कर लेना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैं ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद कुछ देर वेट करना है और यहाँ पे करना क्या है, कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे अलाउ करना है और अलाउ करने के बाद कुछ ऐसा आ चुका है HDFC bank का। उसके बाद दोस्तों आपके मन में ये सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि आपके मन में ये है कि मेरा तो HDFC bank में तो अकाउंट ही नहीं है, मुझे लोन कैसे मिलेगा। भाई सबको लोन मिलेगा। फाइनली आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी आपको समझ में आएगा और फाइनली आप लोन ले सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ तक आने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे नीचे, यहाँ पे सबसे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे मोर का एक ऑप्शन है। यहाँ पे आपको यहाँ पे देख सकते हैं मोर का एक ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मोर पे मैं क्लिक कर देता हूँ। मोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक नया इंटरफेस दिखने को मिल रहा है और ओपन हो चुका है, जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इतना ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इससे आप आसान तरीका से ले सकते हैं। नहीं सिबिल स्कोर देखा जाएगा, नहीं आपका बैंक स्टेटमेंट देखा जाएगा, सिर्फ आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा और अच्छी तरीके से आपको जानकारी देना होगा, तब आपको लोन मिलेगा। अगर आप बाय मिस्टेक करते तो फिर आपको लोन नहीं मिलेगा। क्लियरली मैं बात बता रहा हूँ।
तो यहाँ तक आने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन है अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। गाइज इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको personal loan लेना है या होम लोन लेना है या गोल्डन लोन लेना है, कार लोन लेना है, क्या लोन लेना है वो आप पे को इस पे क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे तो personal loan लेना है, इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिस्टेक नहीं करना है, फिर आप मिस्टेक कीजिएगा फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। यहाँ पे दो, यहाँ पे दो चीज़ है, यहाँ पे दो चीज़ है, यहाँ पे गौर से सुनना गौर से समझना। पहला है आप देख सकते हैं personal loan in ten second और एक है personal loan. यहाँ पे गौर से सुनना भाई। तो ऊपर अगर आप अप्लाई करोगे तो इसमें वही आदमी अप्लाई नाउ पे करेगा जिसमें जो पहले से यहाँ पे लिखा भी हुआ है get money is your account instantly for select customer only. इसका मतलब यह है कि आप अगर आपका अकाउंट इसमें है, अगर आपका अकाउंट खाता जो है HDFC bank में है तभी आप इस पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ जो पहले से लोन ले रखा है वह भी इस पे क्लिक करके कर सकता है। मगर आपके मन में ये कि मैं, मैं, मैं नहीं पहले लोन ले रखा हूँ और नहीं मेरा HDFC में बैंक है, अगर ये नहीं है तो फाइनली आपको करना है यहाँ पे अप्लाई नाउ पे नीचे वाला पे आपको करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद फिर से आप एक को एक नया पेज खुलेगा। नया पेज खुलने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन आएगा जो आपको यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद यहाँ पे तीन स्टेप यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे करना है, जिसमें आपको यहाँ पे आप क्या है सेलेक्ट टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट, जिसमें आप सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है। चलिए मैं सैलरीड पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों do you have a saving account you HDFC, ये बोल रहा है कि आपका HDFC account है तो नहीं है तो लिखा हुआ है नॉट. चलिए मैं कर देता हूँ। उसके बाद लिखा हुआ है कि do you have any HDFC product, ये बोल रहा है कि आप HDFC से कोई प्रोडक्ट लिए हुए हैं, नो, यहाँ पे नो कर देना है। नो करने के बाद यहाँ पे आपका एलिजिबल आपका हो चुका है। होने के बाद रीडायरेक्ट बैक कर देगा। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे व्यू मोड पे मैं क्लिक कर देता हूँ। चलिए दोस्तों व्यू मोड पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले कि आप इस यहाँ से HDFC से यहाँ पे 40 लाख तक का आप लोन ले सकते हैं। 40 लाख तक का लोन ले सकते हैं, वह भी आपको यहाँ पे 5 मिनट से लेके 24 घंटा के अंदर अंदर में आपको लोन दे दिया जाएगा और इजी आपको बहुत अच्छा है। चलिए दोस्तों काम की बात कर लेता हूँ। इसमें आपको एक मोबाइल नंबर डालना है। अप्लाई करने के लिए आप यहाँ तक आ जाना है। यहाँ तक आने के बाद अब आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। लोन के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर डालना है और वही मोबाइल नंबर डालना है जो आप किसी भी बैंक में रजिस्टर करा रखे, कोई भी बैंक है उसमें आप दिए रहिएगा, वही मोबाइल नंबर इसमें डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे टिक करके और कंटिन्यू कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं कर देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मैं डाल दिया और डालने के बाद जो मोबाइल नंबर डालिएगा उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के और करना के लॉगिन कर देना है। तो चलिए मैं कर देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैं लॉगिन कर लिया हूँ। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, आपको ई के वाई सी करना होगा और अगर आप ई के वाई सी आप नहीं कर सकते हैं तो आप यहाँ पे HDFC bank में जाकर आपको के वाई सी करना होगा। तो यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, के वाई सी करना है। के वाई सी अगर ई के वाई सी करेंगे तो आप खुद से यहाँ पे घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आप ई के वाई सी नहीं करना चाहेंगे तो आप फाइनली यहाँ पे चूज एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके आप डायरेक्ट आप अपने ब्रांच में जाके करा सकते हैं। चलिए मगर ई के वाई सी मैं आपको करके दिखाऊंगा, मैं खुद से ऑनलाइन करके दिखाऊंगा। तो ई के वाई सी करने के लिए आपको यहाँ पे चूज एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एग्री कर देना है गाइस। एग्री करने के बाद यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे आधार नंबर डालना है, आधार नंबर डालना है। अगर आपके पास आधार नहीं है तो यहाँ पे वर्चुअल आईडी नंबर भी डालिएगा तो हो जाएगा। चलिए किसी किसके पास नहीं आधार कार्ड नंबर है, सबके पास आधार कार्ड नंबर है। तो फाइनली आपको आधार नंबर डाल के और यहाँ पे करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू जैसे कीजिएगा उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है an OTP will be send to you on your mobile number register with Aadhaar. ये बोल रहा है कि जैसे आप आधार नंबर डाल के और कंटिन्यू कीजिएगा तो जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी गिरेगा, डाल देना है। तो चलिए दोस्तों फटाफट मैं कर लेता हूँ। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मैं जैसे आधार नंबर डाल के और कंटिन्यू किया हूँ तो यहाँ पे ओटीपी मांग रहा है। तो जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है आपके आधार कार्ड पे एक ओटीपी अगर डाल के और करना क्या, कंटिन्यू कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं कर देता हूँ।
सो गाइस फाइनली यहाँ पे मैं ओटीपी डाल दिया हूँ। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं चेक लोन एलिजिबिलिटी जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। फाइनली आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे उसके बाद ऑटोमेटिक जो आधार नंबर दीजिएगा उसमें से ऑटोमेटिक आपका पर्सनल डिटेल्स ले लेगा, जिसमें आपका first name, last name, date of birth, आपका यहाँ पे टोटल चीज़ आपका ले लेगा, जिसमें आपको सिर्फ रेसिडेंट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, आप क्या है, आप किस कंपनी में है, खुद का है या क्या है, फाइनली कर लेना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे कंपनी प्रोवाइड है, रेसिडेंट फैमिली कर देता हूँ। उसके बाद सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में क्या है, आप सैलरी क्या है, आपको सैलरी कर लेना है। उसके बाद आपको सैलरी सेलेक्ट करना है, अगर किसी कंपनी में आप काम करते हैं तो सैलरी कर लेना है। उसके बाद आप मंथली इनकम क्या करते हैं वो फाइनली आपको कर देना है। उसके बाद आपको करना है क्या है, चेक लोन एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है। चेक लोन एलिजिबिलिटी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आपका यहाँ पे लोन एलिजिबल यानी कि हो जाएगा आपका, तो फाइनली आपको मैसेज मिल जाएगा कंग्रेचुलेसन का, और डायरेक्ट आपको लोन दे दिया जाएगा। और जैसे देगा तो आपको अकाउंट नंबर फिलअप करना है और आपको अपने खाते में ले लेना है वो पैसे को। तो आप इसी तरीक़ा से आप एचडीएफसी से आप आसान तरीक़ा से आप लोन ले सकते हैं। अगर आप काफ़ी दिनों से परेशान थे तो आप आसान तरीक़ा से इसी तरीक़ा से आप फॉर्म फिलअप कर कर बहुत ही आसान तरीका, बहुत अच्छा आप लोग को लोन प्रोवाइड करता है, आसान तरीक़ा से ले सकते हैं। दोस्तों मुझे लेना नहीं है लोन, इसलिए दोस्तों मैं आगे का प्रोसेस बता नहीं सकता हूँ, क्योंकि दोस्तों बताऊंगा तो फिर मुझे लेना पड़ जाएगा लोन, इसलिए यहाँ तक मेन स्टेप मैं आपको बता दिया हूँ। आगे सिर्फ आपको एलिजिबल चेक होगा और डायरेक्ट आपको लोन मिल जाएगा, आपको अकाउंट नंबर डालिएगा, लोन मिल जाएगा। तो आप इसी तरीका से आसान तरीका से आप लोन ले सकते हैं एचडीएफसी से। सो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आ गया होगा। तो भाई के इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो वीडियो के नीचे एक लाल बड़ा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे, ताकि आपका भाई का कोई भी नया वीडियो आएगा तो सबसे पहले आप लोग देखकर कुछ नए सीख सकते हैं। और मैं यही चाहता हूँ कि मैं अपने भाई के लिए कुछ अच्छे वीडियो लाऊँ और मैं अपने भाई को अपने वीडियो के माध्यम से कुछ नए सिखाऊँ। तो चलिए फिर नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलता है, जब तक thank you.